तो नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात के ने जा रहे हैं Redmi के एक नए स्माटफोन के बारे में Redmi 10X के बारे में अब यह जो स्माटफोन होने वाला है यार 26 ताई को यह स्माटफोन चाइना में लॉंच होने वाला है और इंडिया में कब आएगा वीडियो के लाश में बताने वाला हों कि इंडिया में कब आने वाला है देखो यह इस स्माटफोन के अंदर आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है वो MediaTek का Dimensity का A20 का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है तो यार 4,15,000 कुछ इसका Intu2 score निकल काया था जो कि काफी बढ़िया बात है यह Snapdragon 765 के 5G प्रोसेसर को भी बीट कर रहा है जो कि काफी तगड़ी बात है ठीक है यह प्रोसेसर लिटरिल यार काफी ज्यादा पावरफुल होने वाला है यह प्रोसेसर यह Dual-Band 5G को सपोर्ट करता है और 7nm की टेकनलोची पे बेज़ तो यह तो यह तो थी प्रोसेसर की बात की 820 5G मिलने वाला है तो यह 6.67 इंचीज की Amulet की डिस्पले देखने को मिलने वाली है साथ के साथ इन डिस्पले फिंगर पिंगर पिंट सेंसर होने वाला इसके इंडर कोई भी साइड मांटे फिंगर पिंगर पिंट सेंसर देखने को नहीं मिलने वाला है तो काफी सही है यह मतलब इतना भी आपको डिजैन में कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली है तो यह चार कलर विलिंट में आपको स्मार्टफोन देखने को मिलने वाला है तो यह 48MP का Quad Camera का सेटप देखने को मिलने वाला है 48MP, 8MP, 2MP, 8MP, 2MP, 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 16MP, 16MP, इसके अंदर आपको फ्रेंट केमरा देखने को मिल सकता है तो यह इसके अंदर आप 4K 30fps तक वीडियो शूट कर सकते हो क्योंकि जो हमारा प्रोसेसर है यार वह आपको सपोर्ट देखने को मिलता है उसके अंदर 4K 30fps तक का वीडियो शूट करने का जो की काफी सही बात है बात करें बैटरी की तो इसके अंदर आपको 4420 इमेज की बैटरी देखने को मिल सकती है वी 22.5 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ हंजी दोस्तों यह होगी हमारी बैटरी की बात और बात कर इस फोन के रैम और स्टोरेज वीरियंट की यह निकल के यह आ रहा है कि यह स्मार्टफोन होने वाले दो मतलब वेरियंट में लौच हो सकता है एक 4G वाला एक 5G वाला जो 4G वाला रैम वेरियंट होने वाला है Redmi 10X 4G उसके साथ आपको दो रैम और श्टोरेज वेरियंट देखने को मिल सकते है 6GB RAM के साथ 64GB, 6GB RAM के साथ 120GB और जो अपना Redmi 10X 5G होने वाल है वो भी दो वेरिंट में आज सकता है 8GB RAM के साथ 120GB internal storage और 8GB RAM के साथ 256GB internal storage तो यह देखो यह तिस फोन की overall specifications जो कि मैंने आपको बता दी है बात करें स्मार्टफोन की price की तो यह इसकी price I think 20,000 के nearby हो सकती है यह ज्यादा मतलब अच्छी देखने को मिलती है और processor तो यह A1 देखने को मिलते है आपको A1 यह देखते इसकी क्या price होने वाली है क्या पता 20,000 से उपर भी देखने को मिल जाए क्या पता 20,000 से कम कभी आपको देखने को मिल जाए इसका base variant बात करें स्मार्टफोन इंडिया में कब launch हो सकता है तो यह I think यह स्मार्टफोन जुलाई में आपको देखने को अराम से मिल सकता है इतना ही था इस वीडिटो में वीडियो पसंदे तो मेंकर इस वीडियो को लाइक करादाँ आया है चैनल को सब्सक्राइबने कहते तो ४्रेश सब्सक्राइब करके बताना कि वीडियो कैसी लगी मैं मिलूंगा आप तब इन नई तब तक ह plagने चैनल झाल झाल